मैं जीवन में सुखी रहना चाहता हूँ, मैं जीवन में सुखी रहना चाहता हूँ, मैं जीवन में सुखी रहना चाहता हूँ। प्रत्येक जीव जीवन में सुखी रहना चाहता है, लेकिन ये सुख मिल नहीं रहा। जीवन का उद्देश्य है दुखत्र निवृत्ति स्वरूपानंद वाप्तिश्च। हम सब दुखों से निवृत्ति चाहते हैं, सुखी होना चाहते हैं। अगर ये सत्य है कि जीवन का उद्देश्य सुख की प्राप्ति है, तो ये भी बहुत बड़ा सत्य है कि तुम्हारी रूट नेचर है आनंद की, तुम्हारी रूट नेचर है सुख की, फिर भी तुम सुखी क्यों नहीं हो, ये सोचने की बात है। अगर आचार्य जी हमारी बेसिक नेचर, हमारी रूट नेचर सुख की है, हमारी रूट नेचर आनंद की, फिर हम दुखी क्यों हैं? कभी हम धन के अभाव में दुखी हैं, कभी हम रिश्तों के अभाव में दुखी हैं, कोई बेटे से दुखी है तो कोई पति से दुखी है, कोई बीवी से दुखी है तो कोई किसी दोस्त से दुखी है, लेकिन दुखी सब है। मेरी प्रोफेशनल एम्बिशंस पूरी नहीं हो पाई, मैं दुखी हूँ। मेरे साथ के लोग बहुत आगे निकल गए, मैं दुखी हूँ, पर मैं दुखी हूँ। और उस दुख का कारण सिर्फ यही है कि कस्तूरी कस्तूरी नाभि बसे मृग ढूंढे बन माही। उस हिरण के नाभि में ही कस्तूरी और वो उसी की खुशबू सूंघ सूंघ कर इधर उधर भटक रहा है, उसी की तलाश में जो उसके भीतर स्थित है। बिल्कुल वैसे ही जैसे तुम्हें सुख नहीं मिल रहा, दिमाग को आराम नहीं मिल रहा, जीवन को आनंद नहीं मिल रहा। वो आनंद भी तुम्हारे भीतर है, वो आराम भी तुम्हारे भीतर है और वो सुख भी तुम्हारे भीतर है। वंदनीय गुरुदेव कहते हैं कि जो आज अभी इस परिस्थिति में खुश नहीं रह सकता, वो कभी कहीं किसी भी परिस्थिति में खुश नहीं रह सकता है। Just think about it once again. जो आज अभी इस परिस्थिति में खुश नहीं रह सकता, वो कभी कहीं किसी भी परिस्थिति में खुश नहीं रह सकता है, क्योंकि हमारा सुख हमारे मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड से जुड़ चुका है। तुम समझते हो कि जो तुम चाहते हो वो तुम पालोगे तो तुम सुखी हो जाओगे, पर जीवन का कटु सत्य यह है कि जो तुम पाना चाहते हो, जिस क्षण तुम्हें वो मिल जाएगा, तुम्हारे पास अगला ऑब्जेक्टिव पाने का तय होगा। सोच के देखो, जो तुम पाना चाहते हो वो जैसे ही मिल जाता है, मेरे पास नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव तय है पाने का। आज से दस साल पहले मैं सोचता था मुझे ये मिल जाए, जैसे ही वो मिला अब मुझे ये चाहिए, जैसे ही वो मिला अब मुझे ये चाहिए। इस तरह से सुख कभी नहीं प्राप्त कर पाओगे। तुम्हें ये समझना होगा कि सुख की स्टेट में रहना, आनंद की स्टेट में रहना is something which is absolutely different from the achievements of life. जिससे प्रेम था और बस ये मिल जाए, बस सुख मिल जाएगा, मिल गई, उसमें भी दुख भोग लिया, बस ये वाली जॉब मिल जाए, मिल गई, अब मुझे प्रमोशन चाहिए, उसमें सुख मिलेगा, मिल गया, अब मुझे सीईओ बनना, उसमें सुख मिलेगा। इसका कोई अंत नहीं है। और हमारे इस संबोधन का उद्देश्य ये नहीं है, don't misunderstand it as if I am trying to say कि उन्नति मत करो। सेट योर ऑब्जेक्टिव्स, उन्नति करो, नई चीज़ें। ये तो ये तो मनुष्य की का स्वभाव है ना, हमने कहा जो मिल गया वो तो मिल गया, अब मुझे आगे की तलाश है, लेकिन सुखी तो रहो, आनंदित तो रहो। ये मत सोचो कि वो मिलेगा तो मुझे सुख मिलेगा, वो मेरा ऑब्जेक्टिव है, वो मुझे पाना है, पर सुखी तो मैं आज भी हूँ, क्योंकि मेरे गुरुदेव ने कहा कि जो आज अभी इस परिस्थिति में सुखी नहीं रह सकता वो कभी कहीं किसी परिस्थिति में सुखी नहीं रह सकता। तो दो तीन चीज़ें समझ लो। एक तो संतोष का पालन करो। यौगिक जीवन में संतोष, contentment plays a very important role. दिन में तीन से चार बार हास का पालन करो, दिल, दिल, दिल खोल करके हंसो, सूर्य के सानिध्य में समय बिताओ और आज में जीना आरंभ कर दो। जो प्राप्त करना है वो नहीं भी मिलेगा तो कोई टेंशन नहीं है, लेकिन आनंद जो मेरे भीतर स्थित है उसे मैं जी ही नहीं पाया, इससे बड़ा दुर्भाग्य क्या हो सकता है। जो ऑब्जेक्टिव है वो नहीं भी मिलेगा तो चलेगा, लेकिन वो सुख जो मेरे भीतर ही स्थित था और मैं उसे तलाशता रहा और उसे भोग ही नहीं पाया, उसका आनंद ही नहीं ले पाया, तो फिर क्या? क्योंकि जीवन कब समाप्त हो जाए हमें नहीं पता। तो ये मन में भाव लेकर के जियो कि जो कुछ है वो ये मोमेंट है। This very moment is so important and I have to live it fully, I have to live it completely. और जब ये भाव लेकर के जियोगे तो फिर सुखी भी रहोगे, आनंदित भी रहोगे और मोटिवेटेड भी रहोगे जो प्राप्त करना है उसके लिए। लेकिन जो प्राप्त करना है उससे तुम्हारा सुख और आनंद नहीं जुड़ा रहेगा। और सबसे महत्वपूर्ण, ये जो सोशल मीडिया का कंपटीशन आजकल शुरू हुआ, अरे तुमको तो छोड़ो, गुरुओं में कंपटीशन हो रहा है। दुर्भाग्य की बात, जो लोग स्वयं को गुरु कहते हैं वो तक इस कंपटीशन से बाहर नहीं है। तो इस सोशल मीडिया कंपटीशन से दूर रहो, देखो कि ये सोशल मीडिया तुम्हारे दिमाग में क्या डाल रहा है। You should keep a check on this. आज में रहो, आनंदित रहो।